असलाम अलेकुम मैट्रिक से लेकर में मसी तक एडूकेशन की अपडेट सबसे पहले और 100% ओफीशल लेने के लिए सक्सेस्फल ग्रेजुएट को सबस्क्राइब करें और बेल के नोटिफिकेशन को प्रेस करके और पे क्लिक करें तो चलिए जी वीडियो शुरू करते हैं मै मैं मसी स्टूइन खरण वाब ज्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं यह बीए बीएसी वाले सुड़ेंट तो हुआ ही थे लेकिन मैं मसी भी हो रहे हैं ठीक है आपको बता देता हूं यह जो मैस्चिज आ रहे हैं आप लोगों को रोलनमसलिप के मतलीग ठीक है यह आप यह मेरे में पार्ट 2 के एक्जैम जो है ठीक है 9 से स्टार्ट हो रहे हैं मैं कंफ्यूज क्यों हूं जी रोलनमसलिप मैसीज आया है ठीक है कि 9 से एक्जैम स्टार्ट हो रहे हैं यह देखे मैसेज में लिखा हुआ है और हमारा जो पेपर है मेरा वह 12 से पहला है तो क्या मेरा 12 से होगा यह नौ से होगा आपको बता जो ल Reddit Yi zijn जिट में आप के पेपर्च देखे जाम है तो नौ से शुरू हो रहे हैँ ठीक है आपका पेपर नौ को शुरू हो रही है ठीक है अब किसी का 9 संबल को नहीं है किसी का 10 को नहीं है किसी का 12 को स्टार्ट हो रहा है किसी का 10 को स्टार्ट हो रहा है वो अलएदा चीज नहीं है यह जो पेपर्स है यह आपके वैसे 9 से शुरू हो रही है अगर आपका 9 को पेपर नहीं है 10 को नहीं है तो कोई बात नहीं आपने अपनी रोलनबर स्लिप वाली जो डेट है ना टाइम वो देखने है ठीक है यह देखने हैं आप सुड़न बहुत परिशान हो रहे हैं इस चीज को लेकर तो यह जैस्ट व यूनिवस्टी आपको रिमाइंडर करवा रही है कि आपकी रोलनबर स्लि कोई भी मकसद नहीं है पेपर आप लोगों के 9 स्टमबर से शुरू हो रहे हैं लेकिन स्टूडेंट आप लोगों के कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनका पहला पेपर उन्हें उन्हें दस को रखा है किसी का बारा को रखा है ऐसे हैं आपने अपनी रोलनबर स्लिप वाला जो है ना डेट वो आपने देखनी है ठीक है कन्फ्यूज नहीं हो ना आपने अपनी जो रोलनबर स्लिप है ना उसके ओपर जो डेट आम लिक है वो आपने देखनी है ठीक है जो हमें याद रखिएगा अल्लहाफीज